Hello dear students, welcome back to our channel GyanLab once again. तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं control and coordination का सेकंड लास्ट वीडियो। फाइनली ये चैप्टर खत्म होने वाला है। एज प्रॉमिस्ड थर्टी फर्स्ट मार्च के पहले मैंने आपका ये चैप्टर कंप्लीट कर दिया। थर्टी फर्स्ट मार्च के पहले यानी थर्टी फर्स्ट मार्च तक। ओके, सो अब तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर लो, फिर पढ़ते हैं फटाफट आगे। तो देखो, अब आज हम पढ़ने वाले हैं thymus gland और पैनक्रियाज के बारे में। Thymus gland के बारे में आपको इतना तो पता है कि thymus gland का सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है टी लिम्फोसाइट्स को मेच्योर करना, और टी लिम्फोसाइट्स का काम क्या होता है? हमारा इम्यून सिस्टम देखना। तो thymus gland का क्या रोल बताया गया है हमको यहाँ पे? Thymus gland is located in the upper part of thorax. Thymus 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 gland कहाँ प्रेजेंट होती है? थोरैक्स के अपर पार्ट में, on the dorsal side of the heart, आपके हार्ट के पीछे की तरफ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के सामने। ये देखो, यहाँ पर कुछ ऐसा स्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा thymus gland का, ऐसे बटरफ्लाई जैसे। Okay, so it is present on the upper part of the thorax. It is soft gland, it is pinkish in color and it is bilobed. Bilobed मतलब ऐसे दो अलग अलग लोब्स आपको दिखाई देंगे, दो अलग अलग parts. It is a bilobed mass of lymphoid tissue. It is prominent gland at birth, मतलब जब बच्चा पैदा होता है तो उस टाइम पे ये ग्लैंड क्लियरली विजिबल होती है। प्रोमिनेंट का मतलब होता है क्लियरली विजिबल। लेकिन धीरे धीरे करके जैसे जैसे बच्चा बड़ा होते जाता है, जैसे जैसे अडल्ट बनते जाता है, वैसे वैसे ये ग्लैंड एट्रोफाइड होती जाती है। एट्रोफाइड यानी कि धीरे धीरे करके डिस्ट्रॉय हो जाना, अपने आप डैमेज हो जाना। तो it is called temporary gland. इसको हम क्या बोलते हैं? टेम्पररी ग्लैंड, क्योंकि जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हमारी बॉडी के दूसरे पार्ट्स हेल्दी होने लगते हैं, तो हमको धीरे धीरे करके thymus gland की जरूरत नहीं पड़ती है। ओके, तो यहाँ पे देखो आपको thymus gland का फंक्शन बताया गया है। It secretes the hormone thymosin. Thymus gland का फंक्शन क्या है? थाइमोसिन हार्मोन रिलीज करना। ये थाइमोसिन हार्मोन क्या करते हैं? ये हमारे इम्यून सिस्टम के सेल्स को डेवलप करते हैं। It has an important role in the development of immune system by maturation of T lymphocytes. तो हमारे जो thymus gland है, ये हमारी thymus gland थाइमोसिन हार्मोन बनाती है, और थाइमोसिन हार्मोन क्या करते हैं? टी सेल्स को डेवलप करते हैं, टी सेल्स को मैच्योर करते हैं। देखो, हमने पढ़ा था बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स के बीच का डिफरेंस हमने जब पढ़ा था तो उसमें हमने देखा था कि टी लिम्फोसाइट्स और बी लिम्फोसाइट्स दोनों बोन मैरो में बनते हैं, लेकिन बी लिम्फोसाइट का मैचुरेशन बोन मैरो में होता है और टी लिम्फोसाइट्स जो है वो Thymus में जाके मैच्योर होते हैं। कहाँ मैच्योर होते हैं? Thymus में जाके। It also promotes production of antibodies by providing humoral immunity. देखो, Thymus टी सेल्स को इम्यून ये करती है, डेवलप करती है। टी सेल्स चार टाइप के होते हैं, T helper cells, T killer cells, T suppressor cells and T cytotoxic cells. तो उसमें से जो टी हेल्पर सेल्स हैं, कौन से सेल्स हैं जो टी हेल्पर सेल्स हैं, ये T helper cells B cells को एक्टिवेट करते हैं। तो जब टी सेल्स डेवलप होंगे तभी टी हेल्पर सेल बनेंगे, जब टी हेल्पर सेल बनेंगे तभी आपका बी सेल डेवलप होगा, और बी सेल जब आपका एक्टिवेट होगा तभी आपको एंटीबॉडीज मिलेंगी। मतलब डायरेक्टली या इनडायरेक्टली Thymus gland की मदद से ही आपको एंटीबॉडीज प्रोडक्शन में भी हेल्प होती है, और इसीलिए हम इसको ह्यूमरल इम्यूनिटी का भी पार्ट बोलते हैं। I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। ये सब हमने पहले पढ़ा है, बस उसका भी रिविजन है। अब बारी आती है Adrenal gland की। आपने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा था किडनी का जो स्ट्रक्चर होता है उसके ऊपर एक टोपी के जैसा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं Adrenal gland या सुप्रा रीनल ग्लैंड। सुप्रा वर्ड का मतलब होता है अबव और रीनल वर्ड का मतलब होता है किडनी। तो किडनी के ऊपर जो टोपी प्रेजेंट है उसको बोलते हैं Adrenal gland. अब इस Adrenal gland के क्या फंक्शंस हैं? Adrenal glands have dual origin. जैसे हमारा पिट्यूटरी ग्लैंड था डुअल ओरिजिन, उसका एक लोब ओरल रूट से बना था और दूसरा रूप लोब आपके न्यूरल रूट से बना था। ठीक उसी तरीके से Adrenal glands भी दो अलग अलग ओरिजिन से बनता है। It is made from two types of tissues और two types of layer, mesoderm and ectoderm. They are located on the upper border of each kidney. आपका Adrenal gland कहाँ प्रेजेंट होता है? किडनी के ऊपर। Adrenal glands are small in structure, they are conical in shape. Adrenal gland का स्ट्रक्चर कोनिकल होता है and they are yellowish in color and show two distinct regions. Adrenal gland के आपको दो रीजन्स देखने को मिलते हैं। Adrenal gland का जो ऐसा स्ट्रक्चर है, ऐसे बाहर के आपको तीन लेयर्स देखने को मिलेंगी और अंदर का एक अलग रीजन देखने को मिलेगा। तो adrenal gland shows two distinct regions, outer cortex and inner medulla. ये जो आउटर रीजन है इसको हम बोलते हैं कॉर्टेक्स रीजन और ये जो अंदर का रीजन है इसको हम बोलते हैं इनर मेड्यूला। देखो आपको यहाँ पे मैं डायग्राम बता रही हूँ। Okay, these outer regions are known as cortex region and the inner region is, is known as medulla region. यहाँ पे इसको मैग्नीफाई करके बताया गया है। Okay, this is the medulla region and this is the cortex region. Cortex region के तीन पार्ट्स बताए गए हैं। सबसे पहला जो पार्ट है that is zona glomerulosa, दूसरा पार्ट जो है that is zona fasciculata और तीसरा पार्ट जो है that is zona adrenalis reticularis. Okay, और फिर आपका आता है मेड्यूला। तो एक एक करके हम तीनों पार्ट्स का फंक्शन देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं एड्रिनल कॉर्टेक्स मतलब क्या। कॉर्टेक्स यानी कि आउटर रीजन। Biology में जब भी ये वर्ड आए कॉर्टेक्स, आपको समझ जाना है कि यह आउटर रीजन की बात हो रही है। आउटर लेयर को हम कॉर्टेक्स लेयर बोलते हैं। ओके, जो बच्चे मेडिसिन करने वाले हैं उनके लिए ये बहुत मूल मंत्र है, आप लोग अच्छे से याद कर लो। Adrenal cortex is derived from embryonic mesoderm. जब बच्चा बनता है, जब जाइगोट फर्टिलाइजेशन मतलब जब स्पर्म और ओवम का फर्टिलाइजेशन होता है तो जाइगोट डेवलप होता है। जाइगोट डेवलप होके एम्ब्रियो बनाता है और एम्ब्रियो जब डेवलप होता है तो उसकी बॉडी में अलग अलग लेयर्स देखी जाती हैं, यानी कि गैस्ट्रुलेशन और ब्लास्टुलेशन के फेस में तीन लेयर्स बनती हैं, endoderm, mesoderm and ectoderm. Okay, तो जो कॉर्टेक्स वाला रीजन है वो मीसोडर्म से बना है। कॉर्टेक्स वाला रीजन किससे बना है? मीसोडर्म से बना है।
Adrenal cortex secretes many hormones. आपके ये कॉर्टेक्स वाले रीजन से अलग अलग हार्मोन्स बनते हैं जिनको हम बोलते हैं corticoids. कॉर्टेक्स के हार्मोन्स को बोलेंगे corticoids. क्या बोलेंगे? Corticoids. It is differentiated into three concentric regions, यानी कि कॉर्टेक्स के अंदर और तीन लेयर्स हैं, ठीक है। एक एक करके तीनों रीजन्स को समझते हैं। सबसे पहला जो आउटर रीजन है उसको हम बोलते हैं आउटर थिन जोना ग्लोमेरुलोसा। ये देखो जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर है वो सबसे पतली लेयर है, तो उसको हम बोलते हैं थिन जोन। जोना मतलब zone, layer, glomerulosa. Okay, it secretes mineralocorticoids. ये क्या सेक्रीट करती है? कुछ ऐसे मिनरल्स सेक्रीट करती है जैसे सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, जिसके वजह से आपकी बॉडी का सॉल्ट वाटर बैलेंस बना रहता है। सो इट सेक्रीट्स मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। यहाँ पे आई, सॉरी यहाँ पे नहीं, यहाँ पे आई आएगा। It secretes mineralocorticoids. They are released for regulating sodium and potassium ion concentration. क्या बताया गया हमको यहाँ पे कि हमारे Adrenal gland के बाहर के लेयर से जो हार्मोन बनता है मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, ये मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स क्या रिलीज करते हैं? सोडियम और पोटेशियम आयन रिलीज करते हैं। सोडियम और पोटेशियम आयन की मदद से हमारी बॉडी का सॉल्ट वाटर बैलेंस बना रहता है, ब्लड वॉल्यूम मेंटेन रहती है और ब्लड प्रेशर मेंटेन रहता है, क्योंकि सोडियम आयन्स आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। अल्डोस्टेरॉन यानी अडल्ट हार्मोन, जिसको हम सॉल्ट रिटेनिंग हार्मोन भी बोलते हैं, सॉल्ट को एब्जॉर्ब करने वाला hormone, it is the main mineralocorticoid. ये आपको याद करना है कि सबसे मेन मिनरल कौन सा है यहाँ पे, aldosterone. It balances sodium and potassium levels. ये मिनरलोकॉर्टिकॉइड क्या करता है, हमारे बॉडी के सोडियम और पोटेशियम का लेवल बैलेंस करके रखता है, जिससे हमारा होम्योस्टेसिस मेंटेन रहे, हमारा नर्व इंपल्स अच्छे से चलता रहे, क्योंकि आपको भी पता है सोडियम और पोटेशियम का ये फ्लक्स कितना इंपॉर्टेंट है। ओके, ऑल राइट। फिर अब बारी आती है एड्रिनल कॉर्टेक्स के सेकेंड रीजन की, यानी zona fasciculata. It is the thick region. It is responsible for secretion of glucocorticoids. Glucocorticoids यानी ग्लूकोज के हार्मोन्स लाइक कॉर्टिसोल। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स का एग्जांपल क्या बताया है यहाँ पे हमको, cortisol. It regulates metabolism of carbohydrate. Obviously अब इसका ग्लूकोज से लेना देना है तो ये कार्बोहाइड्रेट्स का बैलेंस करेगा, प्रोटीन्स एंड लिपिड्स का भी थोड़ा बहुत ये बैलेंसिंग संभाल लेता है। Cortisol is a special important glucocorticoid. क्यों? Because it is responsible for increasing in blood glucose level. जब भी आपकी बॉडी में शुगर की कमी होती है तो आपके बॉडी में जो ग्लूकोज आता है वो आता है Adrenal gland के जोना फेसिकुलेटा से। मतलब कुछ ग्लूकोज जोना फेसिकुलेटा से आता है, कुछ ग्लूकोज पैनक्रियाज से आता है। ओके, पढ़ेंगे पैनक्रियाज के बारे में भी पढ़ेंगे। इट इज इम्यूनोसप्रेसिव. क्या बताया गया है हमको यहाँ पर? It is immunosuppressive. It suppresses synthesis of antibodies. Immunosuppressive मतलब क्या होता है, आपकी बॉडी में जब भी कोई एलर्जी वाली कंडीशन हो जाती है तो आपकी बॉडी के इम्यून सिस्टम फटाफट खुद के ऊपर ही अटैक करना स्टार्ट कर देते हैं। तो ऐसे टाइम पे हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ इम्यूनोसप्रेसेंट्स रिलीज होते हैं जो हमारी बॉडी को खुद के सेल्स से प्रोटेक्ट करे और बाहर से जो एंटीजन आया है उसके लिए जब हम दवा लेते हैं तो फिर वो दवा हमारे एंटीजन के ऊपर अटैक करती है। तो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स बॉडी को, बॉडी के इम्यून सिस्टम को खुद से प्रोटेक्ट करती है और बॉडी को हेल्दी रहने में मदद करती है। It is used in the treatment of allergy. It prepares animals to face emergencies in nature. समझो अगर बहुत इमरजेंसी वाला सिचुएशन आ गया है तो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स क्या करेगा, अगर आपने चार दिन तक भी खाना नहीं खाया है तो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स कॉर्टिसोल बनाएगा, जिससे आपकी बॉडी को एनर्जी मिलती रहेगी क्योंकि ग्लूकोज रिलीज होता रहेगा। तो इमरजेंसी वाली सिचुएशन में ये हार्मोन काफी हेल्प करता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट हार्मोन आता है हमारा, या नेक्स्ट लेयर आती है जोना रेटिकुलरिस। ये सबसे तीसरी लेयर है, कॉर्टेक्स की सबसे अंदर वाली लेयर है। Okay, it is responsible for production of sex hormones. Corticoids यानी कि हार्मोन्स। ओके, सो इन हार्मोन्स को हम बोलते हैं गोनाडोकॉर्टिकॉइड्स। क्या बोलते हैं इनको हम? गोनाडो, गोनाड्स यानी कि सेक्स ऑर्गन। तो सेक्स ऑर्गन से जो हार्मोन्स बन रहे हैं उनको हम बोलेंगे गोनाडोकॉर्टिकॉइड्स। इन मेल्स, मेल्स में कौन से सेक्स हार्मोन्स बनते हैं? In males they have a role in development and maintenance of external sex characters like sex, secondary sexual characters, beards and mustaches development. अगर ये सेक्स हार्मोन बहुत ज्यादा हो गए, excess of sex corticoids in female causes adrenal virilism and hirsutism, यानी कि अगर फीमेल्स में ये सेक्स हार्मोन ज्यादा हो गए, मेल वाले हार्मोन्स अगर फीमेल्स में ज्यादा हो गए तो फीमेल्स के चेहरे पे आपको बहुत ज्यादा हेयर ग्रोथ देखने को मिलेगी, यानी कि उनकी बॉडी में हार्मोनल इम्बैलेंस हो गया है। और अगर मेल में बहुत ज्यादा सेक्स हार्मोन्स हो गए तो उनके अंदर गायनेकोमास्टिया देखने को मिलेगा, यानी कि मेल्स के ब्रेस्ट जो है वो एनलार्ज होने लगेंगे, मैन बूब्स की ग्रोथ हो जाएगी, जिनको हम बोलते हैं मूव्स। ओके, आगे देखो क्या बताया गया है, एंड्रोजेंस। एंड्रोजेंस मतलब क्या होता है, मैंने ये बार बार आपको बताया। एंड्रोजेंस यानी कि अल्डोस्टेरॉन, यानी कि सेक्स हार्मोन, बस यहाँ पे बार बार नाम अलग अलग यूज किया है। तो एंड्रोजेंस एंड ईस्ट्राडायोल्स, ईस्ट्राडायोल्स यानी ईस्ट्रोजन, ईस्ट्राडायोल से ईस्ट्रोजन बनता है और एंड्रोजन से टेस्टोस्टेरॉन बनता है। कौन सा अल्डोस्टेरॉन बनता है? टेस्टोस्टेरॉन। ओके, तो androgens and estradiols are produced by the adrenal cortex. तो ये जो इंपॉर्टेंट सेक्स हार्मोन्स है ये किसकी मदद से बन रहे हैं? Adrenal कॉर्टेक्स की मदद से, यानी adrenal gland की हेल्प से। अब देखो आगे हमको डिसऑर्डर्स के बारे में बताया गया है कि अगर ये हार्मोन्स कम बने, हाइपोसेक्रीशन हुआ तो क्या बीमारी होगी, और अगर हाइपर सेक्रीशन हुआ तो क्या डिसऑर्डर देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले पढ़ते हैं हाइपोसेक्रीशन के बारे में। Hyposecretion of mineralocorticoids and glucocorticoids, यानी सोडियम पोटेशियम प्लस ग्लूकोज अगर कम बना तो क्या होगा, क्या देखने को मिलेगा हमको? It is responsible for Addison's disease. Addison's disease में क्या होता है, In this disease the characteristic feature is low blood sugar. आपके ब्लड में लेस शुगर प्रेजेंट होगी जिसके वजह से आपको बार बार चक्कर आएंगे। Low sodium and high potassium concentration in plasma, in जिसके वजह से आपका ब्लड प्रेशर बढ़ेगा। Increase loss of sodium and water in urine, body से अगर ज्यादा सोडियम बाहर चला गया तो आपके नर्व इंपल्स बहुत स्लो हो जाएंगे, क्योंकि सोडियम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है नर्व इंपल्स ट्रांसफर करने में। It leads to weight loss, और इसके वजह से क्या होगा, आपका वेट लूज होने लगेगा क्योंकि बॉडी में मेटाबॉलिज्म स्लो हो गया है, वीकनेस हो जाएगी, आपको चक्कर आएगी, उल्टी जैसी फीलिंग होगी, नौशिया यानी उल्टी जैसी फीलिंग होना, वॉमिटिंग यानी उल्टी होना और डायरिया यानी लूज मोशंस होना। तो बॉडी में कोई भी मिनरल कम या ज़्यादा हो जाता है तो उसके वजह से डेफिनेटली बॉडी को नुकसान पहुंचता है। तो अगर आपकी बॉडी में मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स और ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स कम प्रोड्यूस हो रहे हैं तो उसके वजह से कौन सी डिजीज होती है, एडिसन्स डिजीज। आपको नाम याद रखना है, ओके। और अगर समझो आपकी बॉडी में ज़्यादा हो गई है हॉर्मोन्स, यानी ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स अगर बहुत ज़्यादा हो गया तो उसके वजह से आपको कशिंग्स डिजीज देखने को मिलेगा। What is Cushing's disease? It leads to high blood sugar level, excretion of glucose in urine, rise of sodium in blood volume, high blood pressure, obesity and wasting of limb muscles. यहाँ पे मैंने शायद हाई ब्लड प्रेशर बोला था, बट यहाँ पे लो ब्लड प्रेशर होता है। सोडियम अगर लो है तो लो ब्लड प्रेशर, सोडियम अगर हाई है तो हाई ब्लड प्रेशर, क्योंकि low sodium low impulse transfer करेगा जिसकी वजह से बॉडी स्लोली स्लोली काम करेगी, और high sodium high impulse transfer करेगा जिसकी वजह से बॉडी फास्ट काम करेगी, तो ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज हो जाता है। ओके, तो अगर आपकी बॉडी में ग्लूकोकॉर्टिकॉइड ज्यादा हो गया है तो कुशिंग्स डिजीज होगा, और अगर कम हो गया है तो एडिसन्स डिजीज होंगे। और सोडियम ज्यादा होने की वजह से आपका मेटाबॉलिज्म फास्ट हो जाएगा, जिसके वजह से बहुत मतलब ये आपकी बॉडी को बहुत ज्यादा एब्जॉर्ब्ड फूड मिलेगा, जिसकी वजह से ओबेसिटी देखने को मिल सकती है। और आपके जो लिम्ब मसल्स हैं, लिम्ब मसल्स लूज हो सकते हैं या पैरालाइज हो सकते हैं एक्सेस ओबेस होने की वजह से, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो बहुत सारे अलग अलग कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं। अब बारी आती है एड्रीनल मेड्यूला की। एड्रीनल मेड्यूला मतलब क्या होता है? It is the middle region of the adrenal gland. Okay, ये देखो सबसे सेंटर वाला region. It develops from ectoderm. ये कौन से लेयर से बना है? एक्टोडर्म से। तो कॉर्टेक्स वाला रीजन बना है, ये देखो ये कॉर्टेक्स वाला रीजन बना है मीसोडर्म से, और मेड्यूला वाला रीजन बना है एक्टोडर्म से। ऐसे उल्टा याद रखना, मेड्यूला का एम, लेकिन ये मीसोडर्म से नहीं बना है, मेड्यूला का एम है तो मतलब एम ऊपर वाला लेयर है, मीसोडर्म से ऊपर वाला लेयर बना है, और नीचे वाला लेयर एक्टोडर्म से बना है। Okay, it secretes two hormones. आपका जो एड्रीनल मेड्यूला है वो दो इंपॉर्टेंट हार्मोन बनाता है, बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन्स। एक है एड्रीनलिन और एक है नॉर एड्रीनलिन। एड्रीनलिन का दूसरा नाम है एपिनेफ्रिन और नॉर एड्रीनलिन का दूसरा नाम है नॉर एपिनेफ्रिन। आपको ये बार बार हार्मोन्स मैं बता चुकी हूँ। एड्रीनलिन हार्मोन को हम एक्साइटमेंट हार्मोन बोलते हैं या इमरजेंसी हार्मोन बोलते हैं। It is also known as emergency hormone, also called three F hormone. Three F मतलब क्या होता है? फाइट, फ्लाइट एंड फ्राइट। जब भी आपको झगड़ा करना हो, जब भी आपको किसी इमरजेंसी सिचुएशन में डिसीजन लेना हो, या जब भी आप बहुत ज़्यादा डरे हुए हो, तो आपको हिम्मत दिलाने के लिए ये हार्मोन प्रोड्यूस होता है।
तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं थ्री एफ हार्मोन, जो आपको बड़ी से बड़ी इमरजेंसी सिचुएशन में भी ताकत देता है। Noradrenaline regulates the blood pressure under normal condition. ये जो नॉर एड्रीनलिन है ये एड्रीनलिन का अपोजिट हार्मोन होता है। एड्रीनलिन हार्मोन इमरजेंसी हार्मोन है और नॉर एड्रीनलिन जो है ये रिलैक्सिंग हार्मोन है। नॉर एड्रीनलिन हार्मोन कैसा होता है? रिलैक्सिंग होता है, बॉडी को काम डाउन करता है। It also acts as vasoconstrictor, थोड़ा बॉडी को काम डाउन करेगा, थोड़े ब्लड वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करेगा थोड़ा सा, लेकिन इसकी वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। ओके, ऑल राइट, तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। मैंने छोटी रखी है वीडियो को ताकि आप फटाफट देख सको, क्योंकि मुझे पता है आपके पास टाइम नहीं है, तो आपको फटाफट ये टॉपिक्स देखकर खत्म करने हैं। कुछ डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन पे पूछ लेना। वैसे तो कुछ डाउट होने नहीं चाहिए क्योंकि ये टॉपिक्स इलेवेंथ स्टैंडर्ड के हैं, तो आपको ये आने चाहिए। फिर भी मैंने कोशिश की आपको डायग्राम्स की मदद से अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। अब तक आप लोगों ने इलेवेंथ स्टैंडर्ड के बच्चों के साथ वीडियो शेयर नहीं किया है क्योंकि इलेवेंथ स्टैंडर्ड तक ये वीडियोस नहीं पहुंच रहे हैं, तो प्लीज़ इलेवेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के साथ वीडियो शेयर करो। उनको हम फ्री बायो और फिजिक्स के नोट्स प्रोवाइड कर रहे हैं और ये नोट्स उनको गूगल ड्राइव पे मिलेगी। तो आप उनको ये वीडियोस, मतलब ये चैनल शेयर करो उनके साथ कि GYAN LAB चैनल में बायोलॉजी फिजिक्स पढ़ाया जाता है, ताकि उनका भी फायदा हो सके जैसे आपका हुआ था। उनके लिए भी हम बहुत अच्छे अच्छे सरप्राइजेस लाने वाले हैं और आप भी बने रहिए हमारी चैनल के साथ। फर्स्ट अप्रैल के दिन आपका अप्रैल फूल नहीं होगा, आपके लिए बहुत अच्छा सरप्राइज आने वाला है। कोई एग्जाम रिलेटेड न्यूज़ नहीं है, GYAN LAB चैनल का स्पेशल सरप्राइज है उनके स्पेशल स्टूडेंट्स के लिए। तो तब तक के लिए आप सिर्फ पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, हम आपके लिए मेहनत करते रहेंगे। मिलते हैं जल्दी, वीडियो को लाइक कर देना और पढ़ते रहना। Thank you, stay tuned, see you soon.